Dear students, today I am starting the fifth lecture of the first unit. और इस लेक्चर के साथ साथ जो है थ्योरेटिकल पोर्शन जो है फर्स्ट यूनिट का कंप्लीट हो जाएगा। तो हम इस डिस्कस करते हैं स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशंस। तो स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन किस लिए यूज़ करते हैं हम, कहाँ पे यूज़ होती है? ओपन सिस्टम के लिए। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड वन परसेंट आपके एग्जाम में आएगी है। Steady flow energy equation prove करने के लिए जरूर जाएगी। तो जैसे मैं स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन लिखा रहा हूँ, जैसे इसका डेरिवेशन करूँगा वैसे ही आपको करना है। मैंने जो अजम्पशन लिख रखे हैं सब कुछ एवरीथिंग द सेम, तभी आप पूरे मार्क्स गेन कर पाएंगे। तो जैसा कि इसका नेम है steady flow energy equation, steady word मैं पहले भी बता चुका हूँ टाइप्स ऑफ प्रोसेस में कि कितने तरह के प्रोसेस हो, होते हैं, उसमें मैंने स्टेडी बताया था। Steady means no change with the time, ठीक है। तो if the properties of the system is not change with the time then we can say it is a steady process, है ना। And the system is in steady state, हम कह सकते हैं सिस्टम आपका स्टेडी स्टेट में है। <clears throat> तो देखो क्या लिखा है, एस एफ ई ई इसका शॉर्ट फॉर्म में नाम है। कभी कभार एग्जाम में डायरेक्ट ये नाम ही लिखा हुआ आता है तो आप समझ जाएं स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन है। S F E P used for open system, okay, at steady state condition. As previous explained, the steady means independent with the time. So if the fluid properties are not changed with respect to time, the flow is called the steady state. Then the flow is called the flow is in steady state. ठीक है, इसके अजम्पशंस क्या हैं देख लो। Steady flow energy equation derive करने से पहले अजम्पशंस हैं, एक एक एग्जाम में ऐसे ही लिखने हैं ये पांच assumption. The mass of flow through the system remains constant. Mass जो इनलेट पर रहेगा वो आउटलेट, आउटलेट पर रहेगा, यानी कि जो सिस्टम है वो स्टेडी स्टेट में है। Fluid is considered to be homogeneous in composition. हम ये मान के चल रहे हैं कि जो फ्लो, फ्लूइड है, जैसे वाटर है आपका, वो होमोजेनियस है, उसका कंपोजिशन एकदम सेम है हर पॉइंट पे। The only interaction between the system and surrounding in the form of heat and work. और ये कह रहे हैं कि जो इंटरेक्शन होगा सिस्टम और सराउंडिंग या बाउंड्री पे, सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में जो एनर्जी इंटरेक्शन होगा वो या तो हीट के फॉर्म में होगा या वर्क के फॉर्म में होगा, और कोई तरीका नहीं है। ठीक है। The state of the system is not change with the time, ये आपका अजम्पशन है, पहले भी मैंने बताया स्टेडी स्टेट है। In the analysis only kinetic, potential and flow energy are to be considered.
तो जब फ्लूइड फ्लो कर रहा होगा तो उसकी काइनेटिक एनर्जी भी कंसीडर करेंगे, और वो किसी हाइट पे होगा तो पोटेंशियल एनर्जी भी कंसीडर करेंगे, और किसी प्रेशर से अगर सिस्टम में घुस रहा है तो फ्लो एनर्जी भी हम कंसीडर करेंगे। तो ये पाँच एकदम अजम्पशंस हैं जो एज it is आपको याद करके रखने हैं और एग्जाम में जाके लिखने हैं, ठीक है। अब हम डेरिवेशन करते हैं। तो मान लिया ये कोई हमारा सिस्टम है, ये ओपन सिस्टम है। देखो यहाँ से फ्लूइड आएगा, ये इसका इनलेट है, है और ये इसका आउटलेट है, या इसे एग्जिट कह लो, ठीक। तो ये आपका सिस्टम है, ये बाउंड्री हो गई इसकी, है ना। तो ये हमारा सिस्टम अगर मैं डॉट से रिप्रेजेंट करूँ इस पेन से, तो इस तरह से ये आपका सिस्टम है। और इस सिस्टम के बाहर everything outside the system is surrounding, ये सराउंडिंग है। दो तरह का सिर्फ एनर्जी इंटरेक्शन होगा कि हीट सिस्टम में जाएगी और वर्क सिस्टम से मिलेगा, ये दो तरह का एनर्जी इंटरेक्शन होगा, ठीक है। इनलेट पे कौन कौन सी एनर्जी है? एक तो प्रेशर P1 है जिससे फ्लूइड आ रहा है, फ्लूइड की वेलोसिटी V1 है जिससे फ्लूइड अंदर जा रहा है, ठीक है। और इसकी हाइट यहाँ से इनलेट की Z1 है, यहाँ पे हाइट Z2 है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले first law of thermodynamics apply करते हैं। तो नीचे लिखो apply the first law for the open system. Open system के लिए अप्लाई किया तो मैंने क्या फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics लिखा था, था total energy going to the system minus total energy out of the system is equal to change in energy of the system with respect to time, क्योंकि यहाँ टाइम का भी कॉन्सेप्ट है, है ना, ये क्लोज सिस्टम नहीं है ना, तो चेंज इन एनर्जी करता। तो when the system is in steady state, change in energy और control volume in steady state, D E C B over D T क्या हो जाएगा, जीरो। ये पार्ट खत्म हो जाएगा फॉर स्टडी स्टेट के लिए। तो E in is equal to E out, यानी कि total energy, total energy entering to the system is equal to total energy coming out from the system. तो इक्वेशन नंबर वन है। अब हम देख लेते हैं ई इन क्या है और ई आउट क्या है। तो ई इन क्या है? टोटल एनर्जी जो आपकी जा रही है। कौन सी एनर्जी है फ्लूइड के पास जब फ्लूइड फ्लो करेगा? सबसे पहले तो इंटरनल एनर्जी प्लस दूसरी एनर्जी है जो प्रेशर के थ्रू जा रही है, प्रेशर है ना। तो दूसरी एनर्जी कौन सी है? पी वन बी वन है ना। बी वन क्या है यहाँ? वॉल्यूम, ठीक। यहाँ पी वन क्या है, यहाँ we one क्या है? Volume plus kinetic energy half M V one square, potential energy M G Z one plus heat. इतनी एनर्जी तो सिस्टम में जा रही है। और एनर्जी सिस्टम से बाहर कौन सी निकल रही है? ई आउट के फॉर्म में देखते हैं। E out total internal energy plus P two V two flow work plus half M V two square velocity, ये वेलोसिटी ऐसे मैं ऐसे रिप्रेजेंट कर देता हूँ, V two square plus M G Z two plus work. ये एनर्जी बाहर निकल रही है। तो हम दोनों को बैलेंस कर दें तो U one plus P one V one plus half M one V one square M G Z one plus Q is equal to U two P two V two plus half M V two square M G Z two plus W. ठीक है, तो ये आपकी स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन हो गई। अब इसे क्या करा हमने, एम से डिवाइड कर दिया, एम से डिवाइड कर दिया तो इक्वेशन क्या रहेगी, जैसे यू कैपिटल यू लिखा है, ये internal energy capital U one है। अगर मैं इसे एम से लिखूंगा तो स्मॉल you one हो जाएगा और ये हो जाएगी स्पेसिफिक इंटरनल एनर्जी। तो U one plus P one V one divide by M plus B one square divide by two plus G Z one plus Q divide by M is equal to U two plus P two V two divide by M plus B two square divide by two plus G Z two plus W divide by M. ठीक है, अब ये क्या हो गया, U one plus volume divide by mass क्या होता था, मैंने बताया था specific volume plus V one divide by two G Z one plus, अब ये क्या हो गया, energy supplied per unit mass, तो हम इसे क्यू डॉट लिख देते हैं, है ना, पर यूनिट मास दिया है। U two plus P two V two plus B two square divide by two G Z two plus work per unit mass. ठीक है, अब देखो एक टर्म होता है एंथैल्पी एच वन, मैंने बताया था U one plus P one B one, तो इसे हम यहाँ रिप्लेस कर देते हैं। तो H one plus B one square divide by two G Z one plus Q H two plus B two square divide by two G Z two plus W. तो ये आपकी स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन आ गई पर यूनिट मास। तो ये क्या है, स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन, याद कर लें आज के बाद इसे। This is known as the steady flow energy equation. तो ये कभी कभार प्रूव करने को आ जाती है कि prove that the steady flow energy equation H one plus V one square divide by two plus G Z one plus Q is equal to H two plus B two square divide by two plus G Z two plus W. तो आप इस तरह से फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स लगा के इसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। अगर यहाँ कोई डाउट है, है ना, तो आप ज़रूर सर को बता दें, तो वो मुझे ज़रूर बता देंगे। अब एक और छोटा सा कॉन्सेप्ट है वो और आपको हम बता दें, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। दूसरा देखो कंजर्वेशन, ये तो हो गया first law of thermodynamics. First law of thermodynamics क्या है, conservation of energy. Conservation of energy हमने लगाया। दूसरा लॉ हम लगाते हैं conservation of mass. Conservation of mass क्या होता है, total mass, the total mass of the system, of the system remain constant. Total mass system का कांस्टेंट रहेगा। तो अगर जो मैंने ये आपके सामने इनलेट और आउटलेट दोनों बनाए थे, ये आपका आउटलेट था और ये आपका इनलेट था। अगर एम वन मास यहाँ पे आया और यहाँ पे मास एम टू आया and the system is in steady state, अगर ये सिस्टम है, ये कंट्रोल वॉल्यूम है उसका, it is in steady state, steady state, then mass flow rate at inlet is equal to mass flow rate at outlet. ये याद रख करके रखना। तो मास फ्लो रेट क्या होगा, आप लोगों ने फ्लूइड मैकेनिक्स में पढ़ा, rho one A one B one is equal to rho two A two V two. अब डेंसिटी क्या होता है, density rho one is equal to क्या होगा, मास डिवाइड बाई वॉल्यूम। और मैंने स्पेसिफिक वॉल्यूम बताया क्या होता है, वॉल्यूम डिवाइड बाई मास, यानी कि डेंसिटी क्या है वो स्पेसिफिक वॉल्यूम की इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो कभी कहीं आपको स्पेसिफिक वॉल्यूम दिया और डेंसिटी निकलवाना हो तो क्या करेंगे, वन बाई we one कर देंगे, और अगर आपको डेंसिटी दी है और स्पेसिफिक वॉल्यूम निकालना तो वन बाई रो कर देंगे। तो अगर रो, ये रो वन की वैल्यू यहाँ उठा के रखूँ तो क्या हो जाएगा, A one B one divide by specific volume at one, A two B two divide by specific volume at two. तो कहीं कहीं न्यूमेरिकल में क्या करेगा आपको A one बी वन दे देगा, बी वन निकलवाएगा, ए टू बी टू ये देंगे। तो हम इस इक्वेशन का भी यूज़ करेंगे न्यूमेरिकल में सॉल्व करने में। तो ये कंजर्वेशन ऑफ मास इक्वेशन है, A one B one divide by specific volume at one, A two B two divide by specific volume at two. तो ये दो तीन चीज़ें आप याद करके रखेंगे, ठीक है ना। <clears throat> इसके बाद हम आते हैं the application of steady flow energy equation. Application of the steady flow energy equation, heading डाल लो, application of S F E E. S F E E का एप्लीकेशन क्या है? तो number one application it is in boiler. Okay, तो आप एज ए मैकेनिकल इंजीनियर हैं तो आप लोग देख रहे होंगे कि बॉयलर क्या है, है ना। स्टीम पावर प्लांट में बॉयलर यूज़ किए जाते हैं for producing the steam. Steam produce करने के लिए हम स्टीम पावर प्लांट में बॉयलर यूज़ करते हैं। तो देखो, boiler is a device which is used for producing the steam by supply of heat energy. हम्म, तो बॉयलर एक ऐसे डिवाइस हैं जो स्टीम प्रोड्यूस करते हैं अगर हम उन्हें हीट देंगे। फॉर एग्जांपल के तौर पर देखो, ये एक बॉयलर है, है ना, जिसमें वाटर आएगा, हम हीट सप्लाई करेंगे यहाँ से, देखो क्यू, क्यू हीट सप्लाई करेंगे तो ये वाटर स्टीम में कन्वर्ट होगा and the steam will come and use for this purpose. जिस पर्पज के लिए यूज़ की गई है उसे हम यूज़ कर लेंगे। जब भी कभी कोई भी डिवाइस के बारे में लिखने को आए अगर एग्जाम में, तो आप ध्यान रखना कि अजम्पशंस, उसकी डेफिनेशन, उसके अजम्पशंस जरूर लिखना। अजम्पशंस के बिना वो मार्क्स नहीं देगा। डायग्राम अजम्पशन इज मस्ट। तो अजम्पशंस देख लेते हैं। Boiler is considered to be steady state. Boiler हमारा स्टेडी स्टेट में है, यानी कि कोई भी बॉयलर की प्रॉपर्टी टेम्परेचर के हिसाब से चेंज नहीं होगी। All the property will remain constant with respect to time. The work transfer in the boiler is, is neglected, so W is equal to zero. W is equal to क्या है? Zero. The kinetic and potential energy of the steam and the gas is neglected and inlet and outlet. तो काइनेटिक एनर्जी टर्म्स भी जीरो इसमें हम करते हैं और पोटेंशियल एनर्जी टर्म करते हैं। तो अगर जो अब हम steady flow energy equation apply करते हैं, तो apply the steady flow energy equation for boiler. अगर हम बॉयलर के लिए steady flow energy equation apply करते हैं तो सबसे पहले लिखते हैं स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन। तो Q प्लस, यही तो मैंने लिखा था, H one H two plus B two square divide by two plus G Z two plus W. ये हमारी स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन थी। इसे हम अप्लाई करते हैं इसमें आपका देखो work done W equal to zero रखते हैं, B square kinetic energy terms neglected हैं, पोटेंशियल एनर्जी टर्म्स निग्लेक्टेड हैं, तो जी जेड भी आपका जीरो कर देते हैं, तो आपका क्या बचेगा इसमें, H one plus Q is equal to H two, यानी क्यू इज इक्वल टू क्या है, H two minus H one. ये फाइनल बॉयलर की, बॉयलर की इक्वेशन हो गई। यानी कि बॉयलर को कितनी हीट देनी पड़ेगी स्टीम में कन्वर्ट करने के लिए, उसकी चेंज इन एंथैल्पी के बराबर, ठीक है ना। तो आपका न्यूमेरिकल आएगा, उस न्यूमेरिकल में क्या होगा कि वो न्यूमेरिकल देगा तो न्यूमेरिकल के अंदर बताएगा कि at inlet the water is 30 degree centigrade या कुछ भी बताएगा, प्रेशर आपका बताएगा कि 50 बार है, एट आउटलेट इसका टेम्परेचर 500 डिग्री सेंटीग्रेड है एंड प्रेशर जो है आपका 60 बार है। तो आप पूछेगा हीट कितनी सप्लाई की, तो क्यू इक्वल टू क्या होगा, H two minus H one. तो स्टीम टेबल में जाके एच टू निकाल लें और यहाँ पे एच वन निकाल लें, दोनों का डिफरेंस करें तो आपकी हीट सप्लाई निकल आएगी। तो हमें हालाँकि अभी हाल फिलहाल में इतना समझना है कि बॉयलर है क्या, उस पर स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन अप्लाई करते हैं तो क्या-क्या अजम्पशंस लगाते हैं और फाइनल उसकी इक्वेशन है क्या है, बस इतना पता होना जरूरी है। इसके बाद हम आते हैं कंडेंसर पे। तो जैसे कि बॉयलर का काम था, बॉयलर का क्या काम था कि अगर कहीं वाटर है उसे हीट सप्लाई करना so that the steam will produce and we will use. Now the same just opposite, the condenser use to condense the steam. High temperature पे जो स्टीम है उसे कंडेंस करके वाटर में कन्वर्ट कर लें तो वो कंडेंसर के थ्रू हम करते हैं। जब हम स्टीम को वाटर में कन्वर्ट करेंगे तो हीट क्या होगी, बाहर निकालनी पड़ेगी, तो हीट वो कहाँ जाएगी, सराउंडिंग में। तो बॉयलर में हम क्या कर रहे थे, हीट दे रहे थे, कंडेंसर में क्या होगी, हीट बाहर निकलेगी। तो ये देखो कंडेंसर है हमारा, स्टीम यहाँ से आ रही है और यहाँ से स्टीम जा रही है, कंडेंस आउट, स्टीम कंडेंस होके बाहर निकल रही है, और इधर से वाटर आपका जा रहा है और इधर से वाटर बाहर आ रहा है। तो वाटर क्या कर रहा है, हीट हो रहा है और स्टीम को कंडेंस कर रहा है। तो यहाँ पे क्या है, हीट बाहर स्टीम की निकल रही है, क्यू है ना। तो देख लिखा है it is the mechanical device which is use for condensing the steam by removing the heat from it, है ना। तो हम क्या करते हैं, कंडेंसर से हीट रिमूव करने, करने के लिए कंडेंसर का यूज करते हैं, स्टीम से जो है हीट रिमूव करने के लिए। तो अजम्पशंस क्या हैं, सेम अजम्पशंस हैं, हल्का सा नाम चेंज करना है। जैसे मैंने उसमें बॉयलर लिखा था, यहाँ कंडेंसर लिखूंगा, अजम्पशन लगभग में सेम है। तो the condenser, condenser is considered to be steady state, पहला अजम्पशंस, बॉयलर आपका स्टेडी स्टेट में है, यहाँ पे कंडेंसर स्टेडी स्टेट में। Work transfer in boiler neglected, work transfer आपका जीरो है, ठीक है। The kinetic and potential energy of the steam and gas is neglected, kinetic energy term zero है, जी जेड आपका जीरो है। तो हम अप्लाई कर सकते हैं steady flow energy equation, apply the Steady flow energy equation, ठीक है। तो स्टीम के लिए अप्लाई करते हैं, तो सबसे पहले आपका H one plus B one square divide by two plus G Z one plus Q is equal to H two V two square divide by two G Z two plus W. तो डब्लू तो आपका जीरो हो गया, kinetic and potential energy terms आपके जीरो हो गए। अब देखो यहाँ हीट, हीट जो है बाहर निकलेगी, बाहर निकलेगी यानी कि हीट माइनस होगी, तो H one minus Q minus रखोगे is equal to H two, तो क्यू इज इक्वल टू क्या हो गया, H one minus H two. ये एनर्जी आ जाएगी कंडेंसर की। तो एच वन क्या है, एच वन क्या है, enthalpy of the steam, enthalpy of the steam when entering to the condenser, और एच टू क्या है, enthalpy of steam coming out from the condenser. तो ये simple steady flow energy equation हो गई, आप इसे अप्लाई कर लेंगे। इसके बाद बात करते हैं application of steady flow energy equation on steam और गैस टरबाइन, ठीक है। तो देखो steam and gas turbine is used for producing the power by the use of energy of steam and gas, है ना। तो जो बॉयलर के अंदर हम स्टीम बना रहे थे वो स्टीम का काम क्या था, पावर प्रोड्यूस करना। पावर कैसे प्रोड्यूस करेगी, जो हाई प्रेशर टेम्परेचर स्टीम है उसे हम स्टीम टरबाइन पे सप्लाई करेंगे। तो ये स्टीम हाई टेम्परेचर प्रेशर पे आ रही है and it passes through the turbine. Turbine will produce the work, turbine क्या करेगी, वर्क प्रोड्यूस करेगी and it the steam coming out from the turbine, ठीक है। तो अब दो चीजें हैं कंडें-, अ, टरबाइन के अंदर, अजम्पशन है। देखो पहले ये फिक्स अजम्पशन हैं जो लिखने हैं। The turbine is steady state, ठीक है, द टरबाइन इज इंसुलेटेड, कहीं कहीं न्यूमेरिकल में इंसुलेटेड नहीं भी हो सकता है, ठीक है, कहीं कहीं न्यूमेरिकल में इंसुलेटेड नहीं होगा, तो जहाँ इंसुलेटेड नहीं होगा हम Q is equal to zero नहीं रखेंगे, लेकिन हम Q is equal to zero यहाँ लेके चल रहे हैं, हम मान रहे हैं इंसुलेटेड है, क्योंकि ज़्यादातर टरबाइन को हम इंसुलेटेड करते हैं कि हीट हमारी लीक ना हो बाहर एटमॉस्फेयर में, ना तो वेस्ट होगा। The kinetic and potential energy of steam and gas is neglected at inlet and outlet. तो काइनेटिक एनर्जी टर्म जीरो है, पोटेंशियल एनर्जी टर्म भी जीरो है। तो apply the steady flow energy equation, apply the steady flow energy equation apply करते हैं। तो क्या है, H one plus P one square divide by two plus G Z one plus Q is equal to H two plus B two square divide by two plus G Z two plus W. तो देखो ये सब टर्म तो निगलेक्टेड हैं, बचा क्या? H one plus sorry H one is equal to H two plus W, ठीक है ना। तो हमारा जो टरबाइन वर्क हो गया W T is equal to क्या हो गया, H one minus H two. तो कहीं कहीं न्यूमेरिकल में क्या करेगा, आपको टरबाइन वर्क पूछेगा और हीट ट्रांसफर की इक्वल टू जीरो रखेगा, तो आपकी ये इक्वेशन लगेगी। तो सपोज करो कि आपकी ये टरबाइन है, टरबाइन पे स्टीम आ रही है, यहाँ से स्टीम बाहर निकल रही है, तो स्टीम की स्टेट वन और टू आपको पता होंगी। यहाँ का टेम्परेचर टी वन पता होगा, यहाँ का प्रेशर पी वन पता होगा, आप स्टीम टेबल से एच वन निकाल लेंगे। यहाँ का टेम्परेचर पता होगा, प्रेशर पता होगा, तो यहाँ से आप एच टू निकाल लेंगे। तो टरबाइन ने कितना वर्क प्रोड्यूस किया, W T is equal to H one minus H two. Okay, दूसरी कंडीशन मैं बता दूं, in some numerical, numerical Q is not is equal to zero. कुछ न्यूमेरिकल के अंदर क्यू आपका जीरो नहीं है। जब आपका क्यू जीरो नहीं है तो इसका मतलब हुआ क्यू जो है आपका एटमॉस्फेयर में लीक हो रहा है, ठीक है ना। तो क्यू जो है एटमॉस्फेयर में लीक हो रहा है क्योंकि स्टीम बहुत हाई प्रेशर पर होगी, है ना, और टरबाइन आपका वर्क देगी इस तरह डब्ल्यू टी। तो हम स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन दोबारा अप्लाई करते हैं। क्या है हमारी, H one plus B one square divide by two plus G Z one plus Q is equal to H two plus B two square divide by two plus G Z two plus W T turbine work. आपका पोटेंशियल एनर्जी टर्म्स और काइनेटिक एनर्जी टर्म्स दोनों निगलेक्टेड हैं, तो H one plus Q is equal to क्या हो गया, H two plus W two. अब देखो हीट सिस्टम से सराउंडिंग में जा रही है, यानी कि निगेटिव होगी, तो H one minus Q is equal to क्या हो गया, H two plus W T. तो अब टरबाइन वर्क क्या होगा, H one minus H two minus Q. तो ये इक्वेशन मॉडिफाइड हो गई। पहले इक्वेशन क्या थी, when heat is neglect, heat transfer to the surrounding is neglected, H one minus H two. अब क्या हो गया, H one minus H two minus Q, है ना। तो जिस तरह से न्यूमेरिकल होगा उस तरह से हम अपने अजम्पशंस को मॉडिफाई भी कर सकते हैं, ये ध्यान रख लेना, ठीक है ना। अब हमारा थर्ड पार्ट आता है सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर, ठीक है ना। तो सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर क्या है, आप लोगों ने कंप्रेसर देखे होंगे, जैसे आप गाड़ी में हवा भरवाने जाते हैं तो वहाँ पे कंप्रेसर्स लगे रहते हैं। तो the main purpose of the compressor is to compress the air. Air को या गैस को कंप्रेस करे, वो डिवाइस आपका क्या हो गया, कंप्रेसर। यानी कि हम उसे वर्क दे रहे हैं, वो कंप्रेस कर रहा है। हम्म, तो देखो the centrifugal compressor use to increase the pressure of gas by expense of work. Work को खर्च करके हम प्रेशर गैस का बढ़ा रहे हैं, तो ऐसा कोई डिवाइस होगा तो वो आपका कंप्रेसर कहलाएगा। ये डायग्राम थोड़ा रिपीट हो गया है यहाँ पे, ये कंप्रेसर का डायग्राम नहीं है, या ये एक मिनट, हाँ, ये कंप्रेसर का डायग्राम नहीं है, तो इस डायग्राम को आप हटा दो। तो हम दोबारा बना देते हैं। तो ये कोई कंप्रेसर है आपका, ठीक है। आपने टरबाइन के थ्रू इसे वर्क दिया, टरबाइन या किसी जनरेटर के थ्रू या मोटर के थ्रू वर्क दिया, ठीक है। एयर या गैस जो है यहाँ से आएगी इनलेट पे और यहाँ से गैस आउटलेट पे बाहर निकल जाएगी, गैस आउटलेट और गैस इनलेट। तो यहाँ पे एनर्जी एच वन होगी, यहाँ एच टू, ठीक है। कंप्रेसर में हम कोशिश करते हैं कि हीट रिजेक्ट ना हो, ठीक है। तो generally Q is equal to क्या है आपका, जीरो लिया जाता है, अगर नहीं लिया है तो आप काउंट कर लेंगे। तो देखो अजम्पशन क्या है, the compressor running at steady state, the compressor is insulated, the kinetic and potential energy of the gas is neglected at inlet and outlet, ठीक है। तो apply the steady, apply the steady flow energy equation, apply करते हैं। तो H one plus B one square divide by two plus G Z one plus Q is equal to H two plus B two square divide by two plus G Z two plus W, है ना, सी। अब यहाँ से देखो ये जीरो, यहाँ यहाँ जीरो सब रख दो, तो आपका बचा H one is equal to H two. अब कंप्रेसर को जो वर्क दे रहे हैं, कंप्रेसर को यहाँ हम क्या कर रहे हैं, वर्क दे रहे हैं, तो वर्क दे रहे हैं तो क्या होगा, नेगेटिव। तो W C is equal to हो गया H two minus H one. तो ये हमारी स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन आ गई। हम इसे यूज़ कर सकते हैं और जो न्यूमेरिकल आएगा इस हिसाब से उसे लगा सकते हैं। बहुत सिंपल है चीज़ें, एक ही जैसी चीज़ें हैं, बट आप इसे कर सकते हैं। इसके बाद आता है हमारा डिवाइस नोजल, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड वन परसेंट एक न्यूमेरिकल इससे जरूर आएगा। टरबाइन और आपका नोजल बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे न्यूमेरिकल आपका एग्जाम में जरूर मिलेगा, ठीक है ना। नोजल क्या है, this is the device use for increasing the velocity of the fluid. तो नोजल क्या है, किसी वाटर या किसी फ्लूइड की वेलोसिटी इंक्रीज करने के काम आता है by the expense of pressure energy of the fluid, है ना। तो उसकी प्रेशर एनर्जी को यूज करके फ्लूइड की काइनेटिक एनर्जी को बढ़ा देता है, उसकी वेलोसिटी को बढ़ा देता है, तो उस डिवाइस को क्या हम बोलते हैं, नोजल बोलते हैं, ठीक है, ठीक है। तो नोजल के अंदर क्या है, वेलोसिटी बढ़ेगी और प्रेशर कम होगा। नोजल के देखो अजम्पशन क्या है, तो nozzle running at steady state, nozzle is insulated, तो Q is equal to zero है नोजल के अंदर, ठीक है। और देखो यहाँ हाइट जेड वन, यहाँ से हाइट जेड वन है और यहाँ से हाइट जेड टू है, तो Z one is equal to क्या है, जेड टू। अब हम अप्लाई करते हैं, apply the steady flow energy equation, तो H one plus B one square divide by two plus G Z one plus Q is equal to H two plus B two square divide by two plus G Z two plus W. तीसरा इसमें अजम्पशन और लिख लेना, the work transfer is equal to Work transfer in nozzle is zero. तो वर्क ट्रांसफर भी कुछ नहीं होता, तो W is equal to zero. Z one और जेड टू एक ही हाइट पे तो ये कट गए, हीट ट्रांसफर आपका जीरो है। तो क्या आ गई equation, H one plus B one square divide by two is equal to H two plus B two square divide by two. तो कभी कभार ये प्रूव करा लेता है, prove that in the nozzle H plus B square divide by two is equal to constant. तो नोजल के अंदर H plus B square divide by two constant है, है ना। तो ये आपका प्रूफ आ गया। देखो हमें लिख भी रहे हैं H one plus B one square divide by two plus H two is equal to H two plus B two square divide by two. ठीक है। कभी कभार नोजल में जो न्यूमेरिकल आते हैं B one square divide by two is equal to H two plus B two square divide by two. कभी कभार जब न्यूमेरिकल आते हैं नोजल में तो B one velocity is equal to zero मान लेते हैं, क्योंकि बी वन आपका बहुत लेस है as compare to B two. B two के कंपेरिजन में B one is very less. तो बी वन को आप अगर जीरो मान लेते हैं तो ये खत्म हो जाएगा, तो क्या बचेगा H one is equal to H two plus B two square divide by two. तो B two square is equal to क्या हो गया, two H one minus H two. तो बी टू बराबर under root two H one minus H two. आपका कभी कभार ये भी प्रूव करने के लिए कह देते हैं। अब H one minus H two क्या है, H one minus H two change in enthalpy of the fluid, change in enthalpy generally वैसे तो H two minus H one होता है, है ना, तो चेंज इन एंथैल्पी के बराबर हो जाएगा, हायर से कम। तो V two is equal to under root two delta H. कभी कभार ये भी आपका प्रूफ करने के लिए एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो आप एकदम नोजल पे भी अप्लाई कर लेंगे। नोजल होता है, एक डिफ्यूजर भी होता है जिसका जस्ट रिवर्ट। तो जैसे नोजल का क्या काम है उसे भी समझ लो। नोजल का काम है किसी फ्लूइड को, है ना, किसी फ्लूइड की वेलोसिटी बढ़ाना, है ना, और प्रेशर को कम करना। तो जैसे यहाँ प्रेशर P1 है, यहाँ P2 है, तो P2 is less than P1 but V2 is greater than V1। Velocity तो ज़्यादा होगी इनलेट से, V1 से V2 ज़्यादा होगी, लेकिन प्रेशर कम होगा। डिफ्यूजर जस्ट इसका उल्टा होता है, जैसे नोजल आपका ऐसा है तो डिफ्यूजर आपका ऐसा होगा। तो डिफ्यूजर का काम क्या होगा, प्रेशर बढ़ाना, है ना। अगर यहाँ प्रेशर P1 है, यहाँ प्रेशर P2 है, तो P2 is greater than P1 but V2 is less than V1। तो इक्वेशन सेम इसमें सेम इक्वेशन कन्वर्ट होके डिफ्यूजर में भी आ जाती है, H one plus B one square divide by two is equal to H two plus B two square divide by two. बाकी सेम अजम्पशन सब कुछ सेम होता है। तो एग्जाम में अगर डिफ्यूजर लिखने को आ जाए तो आप नोजल की डेफिनेशन की जगह जस्ट उल्टा उसका डेफिनेशन लिख दो और बाकी चीज़ें सेम ही रहती हैं, ठीक है। बस नोजल का जस्ट रिवर्स आपका डिफ्यूजर होता है।
इसके बाद हम आते हैं थ्रॉटलिंग प्रोसेस। हम्म, तो हमारा थ्रॉटलिंग प्रोसेस है, तो ये बहुत ही आपका हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आता है, कभी कभार हंड्रेड परसेंट आएगा एग्जाम में वैसे तो ये। तो थ्रॉटलिंग है क्या? Throttling process involve the passage of high pressure fluid through a porous plug और ए नैरो ट्यूब। एक बहुत ही कोई पतली ट्यूब है जिसका डायमीटर बहुत कम है, जैसे मान लीजिए one millimetre, one millimetre diameter, और इससे मैं कोई हाई प्रेशर फ्लूइड पास करूँ तो क्या होगा? फ्रिक्शन बहुत ज़्यादा होगा, प्रेशर आपका ड्रॉप हो जाएगा आउटलेट पे। तो throttling process involve the passage of high pressure fluid through a porous plug, या कोई पोरस मटेरियल है उससे पास करूँ, और narrow tube, the pressure at the outlet of the tube is reduced and its specific volume is increased. तो प्रेशर आउटलेट पे आपका कम हो जाएगा और इसका स्पेसिफिक वॉल्यूम बढ़ जाएगा। जैसे यहाँ P, P, P two pressure है, यहाँ पी वन है, तो ऑब्वियसली यहाँ जब किसी ऑब्स्ट्रक्शन से, किसी रुकावट से जब फ्लूइड पास होगा तो प्रेशर उसका कम हो जाएगा, P two is less than P one, ठीक है ना। अजम्पशन देख लो, throttling tube is running at steady state, the process is adiabatic because tube is very no very narrow, so heat transfer Q is equal to zero, the work transfer is zero, kinetic energy potential energy term भी जीरो है, kinetic energy terms B square by two V आपका जीरो है, potential, potential energy term G Z is equal to zero है, वर्क ट्रांसफर आपका जीरो है, Q is equal to zero हो गया। हम्म, सारी चीजें हैं। तो apply the steady flow energy equation, apply the S F A E, तो क्या है देखो, H one plus B one square divide by two plus G Z one plus Q is equal to H two plus B two square divide by two G Z two plus W, ठीक है। तो जब आप अजम्पशन अप्लाई करेंगे तो H one plus B one square divide by two plus G Z one plus Q is equal to H two plus B two square divide by two plus G Z two plus work. तो वर्क ट्रांसफर जीरो है, ये टर्म पोटेंशियल एनर्जी टर्म सब निग्लेक्टेड है, ये टर्म सब निग्लेक्टेड है, तो क्या आएगा H one is equal to H two. तो हमेशा ध्यान रख लें थ्रॉटलिंग के अंदर, throttling process, in throttling process enthalpy remain constant, H equal to constant. तो कभी कभार आपसे एग्जाम में यही पूछ लेता है, prove that in throttling process H equal to constant. तो आप क्या करेंगे, स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन लगाएँगे और जो मैंने अजम्पशन लिए है सब रख देंगे तो एच इक्वल टू कांस्टेंट आ जाएगा, इतना छोटा सा प्रूफ होगा, ठीक है। ध्यान रख लो नीचे <clears throat> if the, एक और चीज है छोटी सी, if the gas is ideal gas, जो गैस पास हो रही है थ्रॉटलिंग से वो आइडियल गैस है। तो आप देखो एच is equal to क्या होता है, सी पी इंटू टी। तो H one is equal to क्या होगा, C P into T one, C P into T two, दोनों C P C P cancel, T one is equal to T two. तो इसका मतलब है कि अगर कोई आइडियल गैस, अगर आइडियल गैस किसी कैपिलरी ट्यूब से पास होगी, है ना, यहाँ प्रेशर पी वन है, यहाँ टेम्परेचर टी वन है, यहाँ प्रेशर पी टू है, यहाँ टेम्परेचर टी टू है, तो P two is less than P one होगा, लेकिन T one is equal to T two होगा, यानी कि आइडियल गैस का टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं आएगा अगर वो आइडियल गैस होगी। अगर वो रियल गैस होगी तो उसके टेम्परेचर में चेंज होगा, या तो टेम्परेचर टी वन से कम होगा या टी टू से ज़्यादा भी हो सकता है। ठीक है, तो ये थ्रॉटलिंग प्रोसेस था और बहुत ही इंपॉर्टेंट था जो एग्जाम में आएगा, और सिंपल मैंने बताया वही प्रूव करने के लिए आता है, H is equal to constant या छोटा सा कोई न्यूमेरिकल। <clears throat> तो जो मैंने बताया है अगर उसे आप पढ़ लेंगे, समझ लेंगे, तो इतने से आपका एक न्यूमेरिकल निकल जाएगा। ठीक है, इसके बाद आता है पंप, है ना। तो आप लोगों ने देखा होगा सेंट्रीफ्यूगल पंप है, पानी को पंप करने के लिए, वाटर को पंप करने के लिए जो पंप होती है उसे पंप कहते हैं, है ना। लेकिन पंप और कंप्रेसर में दोनों में क्या डिफरेंस है, है ना। कंप्रेसर भी फ्लूइड को कंप्रेस करता है, पंप भी फ्लूइड को कंप्रेस करती है। बस अंतर यह है कि जो कंप्रेसर है वो गैस और एयर के लिए यूज किया जाता है कंप्रेस करने के लिए, लेकिन पंप वाटर को कंप्रेस करने के लिए यूज की जाती है, वाटर या कोई लिक्विड हो, ठीक है ना। जबकि दोनों ही सेम प्रिंसिपल पे वर्क करते हैं। तो डेफिनेशन देख लेते हैं। Pump and compressor work on the same principle, दोनों सेम प्रिंसिपल पे वर्क करते हैं। The main difference between both is that compressor are used for compressing the gaseous phase of the fluid and pumps are used for compressing the liquid phase of the fluid. ठीक है, तो जो पंप है वो लिक्विड फेज को कंप्रेस करने के लिए यूज होती है, कंप्रेसर आपका गैसियस फेज को। <clears throat> अजम्पशन क्या है, the pump is running at steady state, तो ये तो अजम्पशन आपको सब में ही लिखना है। There is no heat transfer takes place in pump, Q is equal to pump में क्या है आपका, जीरो है। The temperature of the fluid remain constant, U one is equal to U two, है ना। The liquid is considered to be incompressible, so specific volume V one is equal to V two. हम्म, तो देख सकते हैं कि ये पंप है, इसका इनलेट एक आपका, ये आपका आउटलेट है जेड टू हाइट पे, और इनलेट इसका जेड वन हाइट पे है। ठीक है, तो apply the steady flow energy equation, apply the S F E steady flow energy equation हम अप्लाई करते हैं।
तो स्टडी फ्लो इक्वेशन क्या है? U one plus P one B one, हमने एच वन हटा दिया, अब U one plus P one लिख लिया, plus V one square divide by two plus G Z one plus Q is equal to U two plus P two V two plus V two square divide by two plus G Z two plus W pump work. तो Q is equal to zero है, इंटरनल एनर्जी कांस्टेंट है तो ये कट गए, वॉल्यूम आपका कांस्टेंट है। अब वर्क तो आप पंप को दे रहे हैं ना, पंप वर्क दे रहे हैं तो निगेटिव होगा, तो ये माइनस हो गया। तो पंप इधर, इसे इधर ले लेते हैं, तो डब्ल्यू बी पंप वर्क क्या होगा, P two B two minus P one B one plus V two square minus V one divide by two plus G Z two minus Z one, ये आपका पंप वर्क आएगा। तो न्यूमेरिकल में अगर जो पंप वर्क पूछा जाता है तो इस तरह से आप लगाएँगे, ठीक है, वहाँ पे आपका प्रेशर काउंट होगा, ठीक है। तो पंप की आपकी स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन क्या आ गई, पंप वर्क जो हमें देना होगा that is P two B two minus P one B one plus V two square minus V one square divide by two plus G Z two minus Z one. यानी पंप क्या काम करता है, काइनेटिक एनर्जी भी फ्लूइड की बढ़ाता है, change in kinetic energy, potential energy भी फ्लूइड की बढ़ाएगा, और this is the flow energy. तो पंप वर्क जो आप देते हैं, मोटर लगाते हैं, वो क्या क्या काम करता है, एक तो फ्लो एनर्जी बढ़ाता है जिससे फ्लूइड फ्लो करे, प्लस काइनेटिक एनर्जी फ्लूइड की, प्लस पोटेंशियल एनर्जी फ्लूइड की। तो ये सिंपल पंप वर्क है, ठीक है। तो अब जितने भी स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशंस का एप्लीकेशन जिन भी डिवाइस पे हो सकता था, टरबाइन है, कंप्रेसर है, बॉयलर है, कंडेंसर है, पंप है, नोजल है, मैंने वो सब आपको डिस्कस कर दिया। अब हम क्या करेंगे, न्यूमेरिकल करेंगे। अब न्यूमेरिकल की तरफ मूव करेंगे और फिर इस ये यूनिट आपकी कंप्लीट हो जाएगी। तो आप न्यूमेरिकल जरूर घर पे निकालें। अब कोई डाउट आता है तो हमसे पूछें। यहाँ हम एक देखो एक न्यूमेरिकल जो है डिस्कस करेंगे, तो सिंपल न्यूमेरिकल होगा जिससे आपको थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा। तो in a gas turbine unit the gas flow through the turbine is 15 kilogram per second. तो जो गैस फ्लो कर रही है टरबाइन से कितनी है, 15 किलोग्राम पर सेकेंड, ठीक है। And the power developed by turbine, turbine के थ्रू जो पावर डेवलप हो रही है वो 12000 किलोवाट हो रही है। The enthalpy of gas at inlet and outlet are, enthalpy at inlet पर कितनी है 1260 किलो जूल पर किलोग्राम आउटलेट पे कितनी है? 400 kilo joule per kilogram. And the velocity of gas at inlet and outlet are V one आपकी कितनी है? 50 मीटर पर सेकंड, we to आपकी 110 मीटर पर सेकंड है। Calculate the rate at which the heat is rejected to the turbine. तो ये पूछ रहा है सबसे पहले तो ये बताओ कि टरबाइन से हीट कितनी रिजेक्ट हो रही है। तो देखो इसने अब यहाँ काइनेटिक एनर्जी टर्म को निग्लेक्ट नहीं किया, तो आप निग्लेक्ट नहीं करेंगे। अब यहाँ दोबारा स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन लिखेंगे तो जो टरबाइन थी वो आपकी टरबाइन क्या है, देखो पहले तो डायग्राम बना लो एक, ठीक है। टरबाइन से हमें वर्क मिल रहा है, ये तो इनलेट हो गया और ये आपका आउटलेट हो गया। यहाँ पे आपकी we one आपको 50 मीटर पर सेकंड दे दी है, यहाँ से आपको B two is equal to एक सौ दस मीटर पर सेकंड दे दी, ठीक है। टरबाइन वर्क आपको दे दिया 12000 kilowatt, enthalpy at state one दे दी 1260 किलो जूल पर किलोग्राम, हम्म, और यहाँ स्टेट टू पे एंथैल्पी दे दी आपकी 400 किलो जूल पर किलोग्राम, ठीक है। सारी चीज़ें दे दी, कहो तो एक बार अलग से लिख लेता हूँ इसे, आप लोग कंफ्यूज हो जाएँगे थोड़ा, ठीक है। इसे बिगाड़ के दोबारा मैं लिख देता हूँ जिससे एकदम क्लियर हो जाए, चाहे फिर इसके लिए अगला पेज क्यों ना लेना पड़े, अगले पेज पे पहुँच जाएँगे, ठीक है। दोबारा बनाते हैं। तो टरबाइन जब बनाना तो टरबाइन इस तरह से, ठीक है। तो ये ऐसे कर देता हूँ, ये इनलेट है, ये आपका आउटलेट है। यहाँ पे आपकी वेलोसिटी जो दी है हमें we one पचास मीटर पर सेकंड, यहाँ वेलोसिटी आउटलेट पे दे दी 110 मीटर पर सेकंड, ठीक है। एच वन आपको दे दिया 1260 किलो जूल पर किलोग्राम और एच टू आपको दे दिया 400 किलो जूल पर किलोग्राम। टरबाइन जो वर्क प्रोड्यूस कर रही है वो कितनी है, 12000 किलोवाट, और आपकी हीट भी Q is equal to reject हो रही है हम्म, एटमॉस्फेयर में। तो यहाँ देखो apply the steady flow energy equation, हम steady flow energy equation apply करते हैं क्योंकि हमें निकालना ही कितनी हीट रिजेक्ट हो रही है। Apply the steady flow energy equation, तो लिख लेते हैं H one plus V one square divide by two plus G Z one plus Q is equal to H two plus V two square divide by two plus G Z two plus W. तो ये तो potential energy term Z one Z two हो एक ही होगा, तो ये तो जो आपके जीरो हो जाएँगे। अब हमारा बचेगा क्या, H one plus B one square divide by two plus Q is equal to S two plus B two square divide by plus W, है ना। टरबाइन वर्क, टरबाइन वर्क दे रही है तो पॉजिटिव, हीट रिजेक्ट हो रही है तो नेगेटिव। अब हमें क्या निकालना है, क्यू। तो क्यू आपका माइनस में होगा, मैंने बताया माइनस हो जाएगा, तो माइनस होगा तो इधर ले जाएँगे, ये सब इधर हो जाएँगे। तो H one minus H two plus B one square minus B two square divide by two minus W T, ठीक है। अब देखो Q is equal to H one minus H two, ये तो दिए हैं किलो जूल में, तो इन्हें भी आपको किलो जूल में काइनेटिक एनर्जी टर्म को करना पड़ेगा, तो टेन टू थ्री से डिवाइड कर दें, माइनस डब्ल्यू टी। अब देखो इक्वेशन को आपको सेम करना है, सेम यूनिट करनी है, यहाँ यूनिट का बहुत प्रॉब्लम है। अब देखो यहाँ जो वर्क आपको दिया है वो कितना दिया है, डब्ल्यू टी बारह हजार किलो वाट, और एंथैल्पी दी है किलो जूल पर किलोग्राम में, तो जब तक इनमें मास से मल्टीप्लाई नहीं करोगे मास फ्लो रेट से, तब तक इनकी, इनकी यूनिट सेम नहीं होगी। तो यहाँ मास फ्लो रेट से मल्टीप्लाई कर लो, तो क्यू is equal to हो गया mass flow rate H one minus H two plus B one minus B two square divide by two into ten power three minus W T. अब आप वैल्यू रखें तो आपको आंसर मिल जाएँगे। तो मास फ्लो रेट कितना था आप देख सकते हैं, मास फ्लो रेट आपका था पंद्रह किलोग्राम पर सेकंड। तो मास फ्लो रेट पंद्रह kilogram per second, H one बारह सौ साठ माइनस चार सौ किलो जूल, अब किलो में ही चलने दो कोई दिक्कत नहीं है, प्लस बी वन कितना था पचास मीटर पर सेकंड और एक सौ दस था शायद, हाँ पचास मीटर पर सेकंड बी वन था आपका, तो पचास का whole square minus one one zero का whole square divide by two into ten to power three minus बारह हज़ार किलो वाट। अब इसे आप सॉल्व कर लो तो आपका आंसर आ जाएगा। तो बारह सौ साठ माइनस चार सौ पहले कर दो, तो आपका हो गया क्यू इज इक्वल टू पंद्रह आठ सौ साठ, अब ये आपका माइनस में आ जाएगा, माइनस पचास का square minus one one zero का whole square divide by two divide by one thousand minus four point eight minus बारह हज़ार। तो क्यू इज इक्वल टू आठ सौ साठ minus four point eight into पंद्रह, ये हो गया बारह आठ सौ अट्ठाईस माइनस बारह हज़ार माइनस बारह हज़ार। तो आपका जो हीट रिजेक्ट होगी वो आठ सौ अट्ठाईस किलोवाट, इतनी हीट रिजेक्ट होगी, आपका ये आंसर आ गया। तो आप स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन वही क्वेश्चन में क्या कहा गया है इस हिसाब से अप्लाई करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद सेकंड में क्या पूछा है, the area of the inlet pipe given that the specific volume of gas at inlet is 0.45, the area of the inlet of the pipe. अब ये कह रहा है न्यूमेरिकल के अंदर, थोड़ा एक पेज बढ़ा लेते हैं।
कि आप एरिया बताएँ अगर स्पेसिफिक वॉल्यूम इतना है तो। तो स्पेसिफिक वॉल्यूम आपका कितना है देखो, 0.45 मीटर क्यूब पर किलोग्राम। तो हमने बताया था मास फ्लो रेट क्या होता है, rho one A one B one, तो A one is equal to mass flow rate divide by rho one into B one. अब रो वन क्या, क्या होता है, वन बाई स्पेसिफिक वॉल्यूम मैंने बताया था अभी। तो A one is equal to mass flow rate divide by one divide by V one into B one. तो एरिया क्या हो जाएगा, mass flow rate into V one divide by B one. ठीक है, तो एरिया निकाल लो कितना है, पंद्रह किलोग्राम पर सेकंड। We one आपको कितना दिया, जीरो पॉइंट फोर फाइव, और बी स्पीड कितनी दी है, पचास मीटर पर सेकंड। तो एरिया आपका आ जाएगा, देखो निकालो इसे भी, पंद्रह into zero point four five divide by पचास, यानी कि zero point one three five metre square आपका एरिया आ जाएगा। ठीक है, तो सिंपल है। या फिर आप ये वाला फार्मूला याद कर लें, mass flow rate is equal to A one B one divide by V one, यहाँ से आप ए वन निकाल लें, या इस तरह से rho A one B one करके इस तरह से निकाल लें, तो सेम ही बात होगी। दोनों ही चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ। ठीक है, इस तरह से ये पार्ट आपका थ्योरी का और स्टडी फ्लो एनर्जी इक्वेशंस, ये सारा पार्ट आपका कंप्लीट हो गया। अब एक लेक्चर मैं उस इससे और लूँगा आपका फर्स्ट यूनिट से, इसमें मैं क्लोज सिस्टम की और ओपन सिस्टम की कुछ न्यूमेरिकल ही कराऊँगा। ठीक है, तो नेक्स्ट लेक्चर में सिर्फ न्यूमेरिकल होंगे, उसमें चार या पाँच हम न्यूमेरिकल डिस्कस करा देंगे। इसके बाद आपकी फर्स्ट यूनिट हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगी। Okay, thank you.